चोरी की नव बाइक के साथ दो आरोपियों को चांपा पुलिस ने किया ग्रिपतार भेजे गाई जेल चांपा रेलवे इस्टेसान में एक वेक्ती मोटर स्रैंकिल बेचने के लिए ग्राहा की तलास कर रहा है जिसकी सूचना प्राप्त होने पर ततकाल चांबा पुलिस ने टीम रवाना बना कर आरोपि वेक्ती को थाने में ले जाकर पूस्ताज किया तो खुलासा हुआ की चांपा थाना छेत्र के अंतरगा दो मोटर स्रैंकिल जांगीर थाना छेत्र की एक मोटर स्रैंकिल बलावदा बजार छेत्र की एक मोटर स्रैंकिल ताथा बलावदा बजार जीले की एक मोटर स्रैंकिल एवं ग्लासपूर जीले की एक मोटर स्रैंकिल चोरी की गई है चांपा थाना छेत्र में चोरी की गई मोटर स्राइकिल को ग्राम पर्षा भाटा उर्गा निवासी अमी सार्थी के पास बेची गई थी अन्य मोटर स्राइकिल को गरहा की तलास होने से अपने घर के पास पीछे बाड़ी में छीपा कर रखा बताया गया पुलिस ने आरोपियों के कबजेस से चोरी की गई नव मोटर सैंकिल बरामत किया है आरोपी चांपा बेलदार पारा निवासी गजेंडरा एवं उर्गा थाना छेतरा के ग्राम परशा भाठा निवासी अमी सार्थी को गिरत तार गया नेला में पेस किया गया है और नेक हिरासत में जेल भेज दिया गया है चांपा रेलवे स्टेशन में एक बाइक पेचे जाने की सूशना प्राप्त होने पर टीम वहाँ पर गई और टीम ने वहाँ पर गज्जू नाम के एक व्यक्ति को पकड़ा और उसे हिरासत में लेकर पूछ दाच करने पर उसने बाइक चोरी करना स्विकार किया और साथी साथ उसने एक व्यक्ति जो अमित साथी नाम का व्यक्ति है उर्गा का उसको बाइक को बेचना भी स्विकार किया तो अमित साथी के पास से एक बाइक व्यक्ति जिसको उसने खरीदा था से इस अन्य जो आठ बाइक थी उसके बाड़ी घर के पीछे जो बाड़ी थी वहाँ वो छुपा कर रखा था उसके निशान देही पर बरामत किया गया था तो इस प्रकार कुल नो बाइक बरामत की गई है और ये जो नो बाइक है ये हमारे जिले के विभिन थानों के अलाव साथ ही साथ बिलास्पूर जिले की एक पाइक और बलादा बजारू जिले की एक पाइक तो इस प्रकार से इस नो बाइक को चौरी करना सभीकार किया है और इसी प्रकरण में फिर इसे भिद्यवैदगेर अफितार करके नयाय क्रिमान पर भेजे जानों